Hey guys, welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा मॉर्निंग cleaning routine. एक्चुअली मैंने इससे पहले भी मॉर्निंग cleaning routine आप लोगों के साथ शेयर किया था, बट ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, काफ़ी दिनों से इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी, तो मैंने फाइनली आज सोचा कि मैं अपना मॉर्निंग cleaning routine आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग नाराज़ भी हो गए थे, तो इसी वजह से मुझे मतलब उनकी नाराज़गी झेली नहीं जा रही थी। वो कमेंट करके मुझे बोल ही रहे थे, इतनी बार उन्होंने कमेंट करके मुझे बोला तो अच्छा नहीं लग रहा था, इसीलिए मैंने अपना मॉर्निंग cleaning जब स्टार्ट किया तो मैंने सोचा चलो शूट कर लेती हूँ ये। और सबकी रिक्वेस्ट यही थी कि सूट पे मॉर्निंग cleaning routine शेयर करो, तो इसीलिए इस बार सूट पे मॉर्निंग cleaning routine शेयर कर रही हूँ। और मेरी मॉर्निंग के cleaning स्टार्ट होती है हॉल से, तो ये लिविंग रूम है मेरा, और यहाँ पर मैं सबसे पहले सोफ़ा क्लीन करती हूँ। सोफ़े की पूरी जो कवर है वो सबसे पहले उतारती हूँ और वो झटक लेती हूँ, उसका जो डस्ट है वो निकल जाता है। उसके बाद जो सोफ़ा होता है वो vacuum cleaner से क्लीन करती हूँ, जो अंदर डस्ट होती है वो भी निकल जाती है उसमें से, और फिर जो कवर है वो लगा देती हूँ। क्योंकि मेरा क्या होता है कि अगर मैं सोफ़ा पहले क्लीन कर लेती हूँ ना, तो फिर वो जो डस्ट नीचे गिरी होती है तो वो आराम से मैं क्लीन कर लेती हूँ बाद में। तो ऐसे ही पहले सोफ़ा क्लीन करती हूँ, उसके बाद मैं नीचे की जो डस्ट होती है वो क्लीन कर लेती हूँ। और हाँ, आप सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, तो ये है vacuum cleaner. एक्चुअली इससे पहले भी मैं जो vacuum cleaner यूज़ करती थी तो वायर वाला था, अभी ये मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है vacuum cleaner. मेन बात तो ये है कि इसमें वायर की झंझट नहीं है, ये आप इजीली कहीं पर भी लेके जा सकते हो, तो इसीलिए मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है। और छोटा सा है तो आप इजीली कैरी कर सकते हो, कहीं पर भी लेके जा सकते हो, गाड़ी में भी रख सकते हो। तो ये है Geek का vacuum cleaner. और अगर आपने Geek के प्रोडक्ट यूज़ किए हैं तो आपको पता ही होगा कि Geek के प्रोडक्ट कितने ज़्यादा अच्छे होते हैं, और इसमें आपको वन ईयर की वारंटी भी मिलती है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है ये भी। इसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये जो है ये बॉडी है इसकी, और उसके साथ एक चार्जर मिलता है, ये जो अडेप्टर है वो मिलता है, मतलब इसमें अटैच कर सकते हो आप इसे। और फिर ये ब्रश मिलता है एक, और उसके जो यूज़ है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। और ये कि ये रॉड मिलता है, बैटरी पे चलता है तो बैटरी मिलती है ये, क्योंकि वायरलेस है तो बैटरी पे ही चलेगा ऑब्वियसली तो। और ये cleaning के लिए मिलता है, और एक रॉड मिलता है मतलब एक्सटेंशन के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिलती है, और साथ में ये बॉक्स में ये सारी चीज़ें आती है। तो इससे cleaning कैसे करनी होती है तो वो भी मैं आपको आगे बता दूंगी कि कैसे कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे कैसे इसे अटैच करना है, तो वो भी मैं आपको आगे बता दूंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ये जो बॉडी है तो कुछ इस तरह से अलग-अलग पार्ट में डिवाइड होती है, और ये आपको इस तरह से अटैच करना होता है इस बॉडी को। बस इस तरह से अटैच कर लिया। फिर ये आप देख सकते हो ये फंसाना होता है एक दूसरे में, तो ये जो रॉड है कुछ इस तरह से फंसाना होता है आपको। मतलब आप खड़े होके अगर आप cleaning करना चाहते हो तो थोड़ा सा एक्सटेंशन रॉड की ज़रूरत पड़ेगी आपको। और इसके बाद आप इसे फंसा लीजिए इसमें और बस ये टक की आवाज़ आएगी इसमें और बस ये फिट हो गया है। उसके बाद आपको बैटरी की ज़रूरत होगी तो बैटरी आप लगा लीजिए इसमें और बस स्टार्ट हो गया है ये cleaning करने के लिए। और यहाँ पर एक बटन है, रेड बटन, तो उसको दबाने से ये स्टार्ट हो जाएगा और आप देख सकते हो कि किस तरह से ये घूम रही है मशीन इसमें। और यहाँ पर जो ये रेड बटन है उसमें पावर कम ज़्यादा कर सकते हो आप, मतलब इसमें घटा भी सकते हो और इसमें बढ़ा भी सकते हो आप पावर। तो ये आप पे डिपेंड, आप कितना पावर पर इसे रखना चाहते हो। तो बस cleaning अगर हार्ड है तो आप ज़्यादा कर दीजिए और ज़्यादा जहाँ पर कचरा नहीं है, इजीली मतलब बारीक कचरा है तो वहाँ पर आप कम पावर में भी इसे यूज़ कर सकते हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कितना इजीली कचरा निकल रहा है, मतलब सोफ़े पर से बहुत इजीली क्लीन कर देता है ये। और मुझे ना ये हैंडी है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एक्चुअली आप इसे रॉड के साथ भी यूज़ कर सकते हो और विदाउट रॉड भी यूज़ कर सकते हो अगर आपको वहाँ के वहाँ यूज़ करना है। और अगर आपको खड़े होके यूज़ करना है तो एक्सटेंशन रॉड लगाने की ज़रूरत पड़ेगी आपको। और आप देख सकते हो इससे फ्लोर भी इजीली क्लीन होता है और इजीली ग्लाइड होता है ये फ्लोर पे भी। कोई भी फ्लोर हो, वुडन फ्लोर हो, आप कोई भी सरफेस हो आपका, बहुत अच्छे से क्लीन करता है। और कारपेट तो बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लीन करता है ये, क्योंकि कारपेट का सबसे ज़्यादा मुश्किल टास्क होता है हमारे लिए कारपेट क्लीन करना। तो कारपेट तो बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लीन करता है ये। और कारपेट पे कोई भी धूल मिट्टी हो, कोई भी डस्ट गिरी हो, अगर आपके बच्चे इस तरह से नमकीन गिराते हैं या कुछ भी बिस्किट वगैरह गिराते हैं तो आप देख सकते हो कितना इजीली क्लीन करता है ये। और अगर बच्चे नमकीन गिराते हैं ना तो वो क्लीन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है अगर आप कारपेट यूज़ करते हो और आपको पता होगा अगर आप vacuum cleaner यूज़ नहीं करते हो तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कारपेट क्लीन करना। तो इसकी हेल्प से आप इजीली कारपेट भी क्लीन कर सकते हो और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो क्लीन कर सकते हो आप इजीली इससे। और ये जो रॉड आता है तो वो इस तरह से अटैच करना पड़ता है इसे, मतलब लगाना पड़ता है। और उसके बाद आप इससे जो विंडोज़ है उसके अंदर का कचरा भी निकाल सकते हो। तो विंडोज़ के अंदर का कचरा निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो और विंडोज़ के अंदर कचरा बैठ ही जाता है, हम कितनी भी कोशिश करें, मतलब कितना भी धूल मिट्टी हम लोग क्लीन करें, बट विंडो के अंदर का कचरा जो है वो हम लोग नहीं निकाल पाते हैं इतने अच्छे से। तो इसीलिए ये ना कोने कोने में जाके विंडोज़ के अंदर का कचरा भी निकाल लाता है और खींच लेता है ये पूरा और अंदर जमा हो रहा है, आप देख सकते हो। फिर आता है ये ब्रश का अटैचर, तो ये भी आप इसे अटैच कर सकते हो और इससे भी बहुत अच्छे से cleaning होती है। बहुत अच्छा है ये cleaning में, तो इसे भी आपको आगे दिखा दूंगी मैं किस तरह से क्लीन कर सकते हो। तो आपका अगर लैपटॉप है या ऐसे जाली वाला कुछ है सरफेस या कुछ भी है आपके घर में, तो मतलब छोटी-छोटी चीज़ें आप ब्रश की हेल्प से क्लीन कर सकते हो। जैसे कि कंप्यूटर हो गया और लैपटॉप हो गया, इस उसका कीबोर्ड हो गया, तो ये सारी चीज़ें आप इसकी हेल्प से क्लीन कर सकते हो।
और इससे क्लीन करना ना बहुत ज़्यादा इजी है, इसी वजह से ना मुझे ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एक तो छोटा है और हाथ में इजीली बैठ जाता है तो बहुत अच्छे से cleaning भी करता है, तो यही बात इसकी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस तरह से आप इसे क्लीन कर सकते हो सारी चीज़ें। जो चीज़ें आप हाथों से अच्छे से क्लीन नहीं कर सकते हो ना तो वो चीज़ें इससे बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो स्पीकर है उसकी जो जाली होती है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। अगर हम हाथों से क्लीन करना चाहें तो उसकी जाली के अंदर जो कचरा है वो ऑटोमेटिक उसके अंदर ही चला जाएगा। तो ये ना कचरे को खींचता है, तो ये डस्ट खींचता है, इसी वजह से डस्ट इसके अंदर जाएगी ना कि वो स्पीकर के अंदर। तो इसी तरह से आप इससे कुछ भी क्लीन कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें इससे बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लीन हो जाती है और आप देख सकते हो ये। तो ये पर्दा भी बहुत अच्छे से क्लीन करता है, पर्दे पे भी बहुत धूल बैठ जाती है, तो ये भी बहुत अच्छे से क्लीन करता है ये। मतलब बार बार आपको पर्दे वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर इस पे धूल है तो ये आराम से धूल को खींच लेगा। सबके घर में शोपीस वगैरह लगे होते ही है, इस तरह से स्टैचूज़ वगैरह होते ही है, तो ये आराम से स्टैचूज़ भी क्लीन कर देता है, क्योंकि उस पर बहुत धूल बैठ जाती है और बहुत गंदे दिखते हैं धूल बैठने के बाद, आपको पता ही है। और आप क्लीन करने जाते हो तो अगर आप गीले कपड़े से या सूखे कपड़े से भी क्लीन करने जाते हो ना तो अंदर की जो धूल है वो नहीं निकलती है। आप लोगों को पता ही होगा, आपने ट्राई अगर किया है तो आपको पता ही होगा। तो इस तरह से अगर आप रॉड लगाते हो, मतलब ब्रश को, मतलब एक्सटेंशन रॉड अगर लगाते हो तो इससे आप फ़ैन भी आराम से क्लीन कर सकते हो, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और इस तरह से मैं आ, मेरी सुबह की cleaning कर लेती हूँ इससे, और बहुत इजी जाती है मुझे cleaning करना, मतलब इससे बहुत इजी जा रहा है। एक्चुअली इससे ना टाइम सेव हो जाता है आपका। अगर आप झाड़ू वगैरह करते हो तो आपको पता ही होगा कि नीचे की जो धूल मिट्टी है और ऊपर बैठ जाती है, तो झाड़ू वगैरह से ऐसा ही होता है। आप झाड़ू से कितना भी क्लीन करोगे तो झाड़ू की जो धूल मिट्टी होती है वो ऊपर उड़ी जाती है और वो दूसरी चीज़ों पे जाके बैठ जाती है। तो ये उस इससे नहीं होता है। vacuum cleaner वहाँ पर ही धूल मिट्टी जो है वो खींच लेता है, इधर उधर उड़ती नहीं है धूल मिट्टी इससे, और दूसरी चीज़ों पे नहीं बैठती है। तो इसी वजह से आपका घर जो है वो हमेशा के लिए क्लीन रहता है इसकी वजह से। अगर आप vacuum cleaner यूज़ करते हो तो आपको पता ही होगा, अगर जो नहीं यूज़ करते हैं तो उनके लिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है। मतलब vacuum cleaner अगर आप परचेज़ कर लेते हो ना तो एक बार की इन्वेस्टमेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इस तरह से मैं मेट भी क्लीन कर लेती हूँ। एक्चुअली मेट अगर आप झाड़ते हो तो कितनी ज़्यादा धूल उससे निकलती है और वो धूल दूसरी जगह पे बैठ जाती है, तो इसीलिए ये अंदर धूल खींच लेता है। और यहाँ पर इसकी जो डस्टबिन है इस तरह से है, अगर आप बटन पुश करोगे तो इसके डस्टबिन का कचरा इस तरह से निकल जाएगा, तो आप डस्टबिन का कचरा भी आराम से आउट कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए कितना सारा कचरा जमा हो गया है। और अगर हम आ, क्या बोलते हैं झाड़ू से निकालते हैं ना तो इतना बारीक बारीक धूल झाड़ू कलेक्ट नहीं करता है, मतलब आ, जो धूल है वो <laughs> दूसरी चीज़ों पे बैठ जाती है, तो इसीलिए वो इतनी अच्छी तरह से निकाल नहीं पाता है और यहाँ पर पूरा कचरा वो खींच लेता है vacuum cleaner. और यहाँ पर इसका फ़िल्टर है एक्चुअली, तो फ़िल्टर आप निकाल के वॉश भी कर सकते हो। ये फ़िल्टर निकाल के आराम से आप वॉश कर लेना और इसे धूप में सुखाना, ड्रायर वगैरह से नहीं सुखाना है आपको, धूप में सुखाना है। उसके बाद आपको इसे लगा देना है। तो फ़िल्टर बार-बार धोने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर आठ दिन में एक दो बार निकालते हो और वॉश करते हो तो अच्छा रहेगा। और पीछे इसके ये डस्टबिन होती है, तो ये तो मैंने आपको दिखाई दी कि बटन पुश करने के बाद आराम से निकल जाता है इसका लीड और इसका कचरा आप आराम से निकाल सकते हो। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो है यहाँ पर इसमें बाल वगैरह खींच लेता है ये, तो बाल वगैरह इसमें फंस जाते हैं। तो यहाँ पर आप इजीली इसे भी निकाल सकते हो और इजीली इसे क्लीन कर सकते हो। जैसे कि जो बॉटल क्लीन करने वाला नहीं होता है उस टाइप का ही ये ब्रश टाइप का होता है और ये आपका फ्लोर वगैरह कारपेट वगैरह अच्छे से क्लीन करता है। तो इसमें ना बाल वगैरह फंस जाते हैं, तो वो बाल आप निकाल सकते हो, इसे वॉश कर सकते हो और आराम से सूखने के बाद और लगा सकते हो। तो इस तरह से इसके सारे पार्ट्स निकल जाते हैं और आराम से इसे आप क्लीन कर सकते हो सारी चीज़ें। तो ये बहुत ज़्यादा काम का है, घर में ये बहुत यूज़ होता है और बहुत ज़्यादा काम का है। एक हाउस वाइफ के लिए हाउस हेल्पर का ही काम करता है, तो ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और मेन बात तो ये है कि इसमें वायर नहीं है तो आपको झंझट नहीं होगी कि इधर उधर उठाओ, वायर लगाओ और फिर क्लीन करो। तो अगर वायर होता है तो सबसे पहले तो आपको एक प्लग ही ढूंढना पड़ता है उसके लिए, फिर वो वायर इधर उधर बीच में आता है, तो ये सारी चीज़ें उसमें होती है। बट मुझे इतना नहीं पता था, मेरा पहले वाला वायर का ही था तो मैं वही यूज़ करती थी। बट अभी जब से ये आया है तो मुझे पता चला है कि नहीं यार, ये बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है इससे क्लीन करना। और vacuum cleaner वैसे भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं, मतलब उससे ना धूल वगैरह की जिनको एलर्जी है तो उनके लिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है cleaning के लिए, तो बहुत अच्छा है ये। अगर आपको भी ये अच्छा लगा हो और आपको इसे परचेस करना हो तो आपको मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना पड़ेगा, उसमें आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और अगर आप लिंक पे क्लिक करोगे तो प्रोडक्ट पे डायरेक्ट पहुंच जाओगे। और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे, मैंने कूपन कोड भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे तो 500 आपको एक्स्ट्रा इसमें ऑफ मिल जाएंगे। मतलब इसकी जो प्राइस है उस पर आपको 500 एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हो तो। तो कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिएगा एक्स्ट्रा 500 ऑफ के लिए। तो यहाँ पर मैं इस तरह से cleaning कर लेती हूँ, पहले मॉपिंग कर लेती हूँ और फिर उसके बाद इस तरह से जो सेंटर टेबल है उसे भी कॉलिन से क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मेरा जो लिविंग रूम है वो अच्छे से क्लीन हो चुका है। और अगर आपका जो घर है वो अच्छे से क्लीन रहता है ना तो पॉजिटिव वाइब्स आती है घर से और अच्छा लगता है, रौनक बनी रहती है घर में। तो क्लीन घर ना सबको पसंद आता है और जो भी गेस्ट आते हैं उन पे थोड़ा सा इम्प्रेशन अलग ही पड़ता है अगर आपका घर क्लीन रहता है तो।
और चीज़ें अच्छे से सेट की होती है तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैं आ गई हूँ बेडरूम में, बेड क्लीन कर लेती हूँ। एक्चुअली बच्चे जब उठ जाते हैं तो एक्चुअली ये जो है वो लॉकडाउन का cleaning Routine है मेरा। लॉकडाउन से पहले वाला अगर cleaning Routine आप देखोगे तो अलग है थोड़ा सा, वो आप अगर देखना चाहते हो तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वो भी चेक कर लेना। तो ये लॉकडाउन का जो cleaning Routine है वो इस तरह से है। थोड़ा सा बच्चे लेट उठ रहे हैं, स्कूल जाना नहीं हो रहा है बच्चों को, तो इसीलिए, और इनका तो ड्यूटी है, इनकी ड्यूटी का तो प्रॉब्लम नहीं है, इनकी ड्यूटी है, इनको तो जाना होता है। बट बच्चे रह रहे हैं ना घर पे तो थोड़ा सा cleaning ज़्यादा करनी पड़ती है, बच्चे घर पे रहते हैं तो। नहीं तो बच्चे स्कूल में जाते हैं तो उसके बाद तो आ, हम लोग आराम से क्लीन कर सकते हैं और बच्चे आने तक तो वो गंदा भी नहीं होता है। बट अभी तो कितना भी क्लीन करो बट थोड़ी देर में वो वैसे के वैसे ही हो जाता है, तो इसीलिए ज़्यादा cleaning करनी पड़ती है। तो ये है मेरा लॉकडाउन का cleaning Routine. और इस तरह से मैं पहले vacuum cleaner से क्लीन कर लेती हूँ, उसके बाद मॉपिंग कर लेती हूँ। तो अभी हो गया मेरा बेडरूम भी क्लीन और आप देख सकते हो बेडरूम भी कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है अभी क्लीन होने के बाद। पहले तो मैं आठ साढ़े आठ बजे cleaning स्टार्ट कर देती थी और एक घंटे में मेरी cleaning हो जाती थी, बट अभी बहुत लेट हो रहा है। मतलब अभी तो मुझे नौ साढ़े नौ बज जा रहे हैं cleaning स्टार्ट करने में और उसके बाद एक घंटा मुझे cleaning के लिए लग जाता है। तो इस तरह से फिर cleaning हो जाती है मेरे। उसके बाद मैं आज पर तो ये बेसिन यूज़ हो चुका होता है तब तक, तो मैं इसे भी क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि ये जो है ये कॉमन लैट्रिन बाथरूम के पास का बेसिन है और ये ज़्यादातर गंदा होता है क्योंकि इसमें हैंड वॉश ज़्यादा करते हैं सब, तो इसी वजह से ये बहुत गंदा होता है। तो ये सुबह सुबह मैं क्लीन कर लेती हूँ, मतलब जब cleaning करती हूँ तो ये सारी चीज़ें क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ पर आ गई हूँ मैं किचन में और उसके बाद का जो काम है वो किचन का ही होता है, क्योंकि किचन में ब्रेकफास्ट बन चुका होता है तब ब्रेकफास्ट भी हम लोग कर चुके होते हैं तब तक, तो उसके बर्तन भी निकल जाते हैं, चाय के बर्तन होते हैं, ब्रेकफास्ट के बर्तन होते हैं, तो ये सारे बर्तन मैं पहले क्लीन कर लेती हूँ और उसके बाद गैस का स्लैब जो है वो क्लीन करती हूँ। एक्चुअली गैस का स्लैब वैसे मेरा क्लीन ही रहता है, मतलब थोड़े थोड़ी देर में मैं कपड़ा मारती रहती हूँ उस पर, बट वो होता है ना कि एक बार क्लीन करो तो थोड़ा सा दिल को तसल्ली मिल जाती है, सारी चीज़ें क्लीन करो तो। अगर ये सारी चीज़ें क्लीन दिखती है ना तो फिर आराम से फिर बैठ सकती हूँ मैं, नहीं तो फिर वही होता है यार क्लीन नहीं हुआ है, क्लीन नहीं हुआ है। और फिर उसके बाद लंच की जब तैयारी करने के लिए आती हूँ ना किचन में, तो मुझे जब क्लीन दिखता है सारा कुछ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और एक काम करने का मन करता है जब लंच बनाने के लिए किचन में आती हूँ तो, इसीलिए मैं उस टाइम क्लीन कर लेती हूँ सारा कुछ। और अभी लंच भी थोड़ा सा लेट ही बन रहा है क्योंकि ब्रेकफास्ट ही लेट हो रहा है तो लंच भी थोड़ा सा लेट ही बनता है, तो इसीलिए फिर आ, सारी चीज़ें, क्योंकि ये बहुत लेट आते हैं ना कि, तो इसी वजह से लंच भी थोड़ा सा लेट ही बनता है। तो ये आते हैं ढाई या तीन बजे, तो फिर उसके बाद हम लोग लंच करते हैं, तो ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, तो इसी वजह से हम लोगों को इतना लगता नहीं है, तो इसीलिए हम लोग तीन बजे तक लंच कर लेते हैं अपना, इनके साथ ही करते हैं, इनका वेट करते हैं आने का, फिर उसके बाद लंच करते हैं। तो इस तरह से मैं बर्तन क्लीन कर लेती हूँ। उसके बाद मैं आती हूँ गैस के स्लैब पे और मेरा जो स्लैब है वो जेड ब्लैक कलर का है। तो इसे थोड़ा सा भी आप अगर क्लीन करते हो ना, अच्छे से वाइप करते हो और अच्छे से एक कपड़े से पोंछ लेते हो ना, बहुत ज़्यादा चमकने लगता है। तो मुझे ना जब चमकता है ये तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जब मैं एंट्री करती हूँ और चमकता हुआ ये स्लैब दिख जाता है तो मुझे ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा क्लीन हो गया है किचन और फिर दूसरी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस तरह से मैं स्लैब जो है अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। फिर मैंने जो ब्रेकफास्ट बनाया होता है गैस पे तो वो भी अच्छे से थोड़ा सा उस पर गिर ही जाता है, कितना भी कोशिश करो हम लोग तो वो गिर ही जाता है। तो उसके बाद मैं अच्छे से गैस भी क्लीन कर लेती हूँ और नीचे भी थोड़ा सा गिर ही जाता है तो वो अच्छे स्लैब गैस सारा कुछ क्लीन कर लेती हूँ। उसके बाद मेरा जो किचन है वो लंच बनाने के लिए रेडी हो जाता है, मतलब क्लीन हो जाता है किचन। और आप बताइए आपका कैसा चल रहा है लॉकडाउन में, और आप भी थोड़ा सा लेट उठ रहे होंगे, लेट हो रहा होगा सारी चीज़ें। मैं तो लेट नहीं उठ रही हूँ क्योंकि मुझे इनकी ड्यूटी की वजह से उठना ही पड़ता है सुबह, बट थोड़ा सा वो हो जाता है कि बच्चों की वजह से cleaning लेट होती है, बस इतना ही फ़र्क पड़ा है लॉकडाउन में। और ये जो शेल्फ़ है इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स की बर्नियाँ रखी है और उसके नीचे जो है वो मेरा माइक्रोवेव रखा है। तो मेरा मॉर्निंग cleaning में ये पार्ट भी आता है, मैं इसे भी अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। वहाँ पर धूल जम जाती है थोड़ी सी, तो उसे भी मतलब बारीक धूल होती है वो दिख ही जाती है थोड़ी देर के बाद ग्लास पे, तो इसीलिए मैं उसे भी क्लीन कर लेती हूँ। पहले गीले कपड़े से क्लीन करती हूँ, उसके बाद ड्राई कपड़े से क्लीन करती हूँ। उसके बाद फिर ये जो ऊपर की चीज़ें हैं, मतलब जो क्लीन किया होता है वो सारा कचरा जो है नीचे गिर जाता है। तो उसके बाद मैं vacuum cleaner से उसे क्लीन कर लेती हूँ और उसके बाद मॉपिंग कर लेती हूँ। तो ये हो गया मेरा फ्लोर भी क्लीन किचन का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा किचन जो है वो क्लीन हो चुका है और कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आपको क्लीन होने के बाद मेरा घर कैसा लग रहा है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। I hope आपको अच्छा ही लग रहा होगा, क्योंकि क्लीन होने के बाद किसको अच्छा नहीं लगता है यार, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और आप सोचो एक बार मॉर्निंग cleaning हो जाती है ना तो पूरे दिन भर का टेंशन ख़त्म हो जाता है। मैं कभी-कभी सोचती हूँ ना कि यार मॉर्निंग cleaning हो गई तो कितना बड़ा काम हो गया, और फिर उसके बाद सिर्फ लंच ही बनाना होता है, तो बस यही काम सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो उसके बाद ना मैं cleaning हो जाने के बाद ये जो vacuum cleaner है उसकी बैटरी चार्ज करने के लिए लगा देती हूँ, क्योंकि ये बैटरी एक घंटे तक चल जाती है, एक घंटे से ज़्यादा चलती है, बट फिर भी मैं चार्ज करने के लिए लगा देती हूँ इसे, क्योंकि दूसरे दिन काम आ जाए ये अच्छे से। तो उसके बाद यहाँ पर बैटरी मिलती है, इसके साथ एक चार्जर मिलता है। तो अगर ये रेड लाइट जल जाता है ना तो आपको समझ जाना चाहिए कि बैटरी चार्ज हो रही है। उसके बाद ब्लू लाइट आएगा तब समझ जाना कि बैटरी जो है वो चार्ज हो चुकी है।
उसके बाद मैं आती हूँ डाइनिंग टेबल पे थोड़ा सा कपड़ा मारने। वैसे डाइनिंग जो है वो मेरा क्लीन ही रहता है, फिर भी जो ग्लास है वो चमकने के लिए मैं थोड़ा सा उस पर कॉलिन छिड़क देती हूँ और इस तरह से कपड़ा मार लेती हूँ। और अभी मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके साथ शेयर करने वाली, तो ये है एक मिनी फ़ैन। तो ये बहुत ज़्यादा मतलब काम आने वाला है। तो ये है Geek का मिनी फ़ैन और इस तरह से आपको इसमें सारी चीज़ें मिलती है। तो ये है इसका जो हैंडल होता है वो है, इसके साथ एक डोरी भी आती है मतलब लटकाने के लिए, और ये इस तरह से फिट करना पड़ता है और बस घुमा दोगे तो ये फिट हो जाएगा। और इसके साथ एक मैनुअल भी मिलता है आपको, इसे पढ़ के आप इसे यूज़ कर सकते हो, बट इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ज़्यादा इजी है इसे यूज़ करना। इसके साथ एक चार्जर भी आता है क्योंकि ये चार्जिंग पे चलता है फ़ैन, और आप इसे कहीं पर भी लेके जा सकते हो फ़ैन को। बहुत ज़्यादा छोटा है और बहुत इफ़ेक्टिव है, मतलब हवा जो है बहुत ज़्यादा देता है ये। और इसका एक स्टैंड आता है इसमें, तो इस तरह से आप इसमें लगा दोगे ना तो ये कहीं हिलेगा नहीं। और आप इसे पर्स में लेके जा सकते हो, कहीं पर भी लेके जा सकते हो अपने साथ, जहाँ पर भी आप जा रहे हो तो अपने साथ ये लेके जा सकते हो आप। और आप इसे जब अपने पर्स से निकालोगे ना तो ये बहुत ज़्यादा स्टाइलिश दिखता है, तो सबका ध्यान अट्रैक्ट करेगा, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये मिनी चार्जेबल पोर्टेबल फ़ैन है विथ पावर बैंक। ये वर्किंग एंड हाउस वाइफ के लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला फ़ैन है। ये आप अगर वर्किंग हो तो आपके काम की जगह इसे आप लेके जा सकते हो, ट्रैवलिंग कर रहे हो उस टाइम आप रख सकते हो अपने पास ये। और अगर आप हाउस वाइफ हो तो किचन में आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और गर्मी के टाइम में तो बहुत ज़्यादा पसीना आता है आपको किचन में, और आप बड़ा वाला फ़ैन भी नहीं लगा सकते हो किचन में, क्योंकि आपका जो गैस है वो बुझने का डर रहता है। तो इसी वजह से इस तरह से ये फ़ैन लगा दीजिए आपके किचन में और बस आप इसका आनंद ले सकते हो और आपको गर्मी भी नहीं होगी। तो इस तरह से इस स्टैंड पे आप लगा सकते हो और स्टैंड के साथ भी इसे चार्ज कर सकते हो, विदाउट स्टैंड भी इसे आप चार्ज कर सकते हो इस फ़ैन को। और इसकी फ़ैन की जो हवा है, मतलब आप इससे स्पीड भी बढ़ा सकते हो, बहुत ज़्यादा स्पीड इसकी है, मतलब इससे कम भी कर सकते हो आप स्पीड। यही बटन से आप स्पीड कम कर सकते हो इसकी, और यही बटन से आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो। और बस इस तरह से आप इसकी हवा का मज़ा ले सकते हो किचन में। तो किचन में तो बहुत ज़्यादा ये काम आएगा आपके। और इस तरह से अगर आप इसे लगाते हो और विंडो में रखते हो ना, तो आप अगर कोई भी खाना बना रहे हो तो उसमें इसकी हवा भी नहीं लगेगी, आपके फेस पे डायरेक्ट इसकी हवा लगेगी और आपको गर्मी भी नहीं होगी। समर में आपके ये आपका साथी बन के रहने वाला है किचन में। आई होप को ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है और आपको इसे परचेस करना है तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना, vacuum cleaner और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे तो आपको vacuum cleaner पे 500 एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा। तो मेरा कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, उससे आपके 500 रुपीज़ सेव हो जाएंगे।
आई होप गाइज आपको ये छोटा सा cleaning ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और उसके बाजू में एक बेल आइकॉन आएगा, उसको भी क्लिक कर देना। उससे क्या होगा कि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और उससे आप सबसे पहले देख पाओगे। तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all. Bye.